वाहे गुरु जी का खाल साव वाहे गुरु जी की फते गुरु प्यारयो जिस सरा की असी सारे आने पिछले एपीसोड विच भी क्या है कि चानी चौक दिली विखे शिर्गुरु ते एक बहादुर साहिब जी दे इल्ला सामी शाहदत तो बात किस दिलेरी यते बहादुरी देनाल पाई जेता जी अपने पिता जी दी कुर्बानी देके शिर्गुरु ते एक बहादुर साहिब जी दा पावन शीष उस्थान तो पाईजेता जी ने शिर्गुर्ते एक बहादूर सहीब जी दा पावण शीष अपने चातीना लगा के साथगुर्व अगे अरदास कीती के हे सचे पाशा जे एसेवा बक्षी है ते अपना हाथ मेरे सिर्थे राखके एसेवा पूरी करवा लेनी क्योंकि उना नू पता से के हुन तक मुगला नू सचाइदा पता लाग गया होगा ते मुगला दियां फाजा शेगुर्ते एक बादूर सहीब जीदे शीष दी पाल कार रहया होन गिया इस करके उशाही सड़क दी बजाए जंगला विचो रंगल रहे सान तांकि उना नू पकड़या ना जा सके अते करीब 40 किलोमीटर दा सफर तै करके पाई जेता जी बागपत शेहर पहुंचे 11 नवंबर दी देर रात नू पाई जेता जी एक सूफी संथ शेक हजरत वाहुदीन दी दरगाते पहुंचे वाहुदीन ने पुचिया तुसी कौन हो पाई जेता जी ने जवाब दिता कि मैं गुर्टेक बहादुर साहिब जी दा सिक जेता हां शेक वाहुदीन ने क्या मैं सुनिया है कि गुर्टेक बहादुर साहिब जी शेहिदी देन दिली गये सी की बनिया है पाई जेता जी दियां अखां जो अनल पार गईयां अते उन्हाने शेग उते एक बादूर साहिब जीदा पावन शीष दिखांदे होई किया इहे गुरू साहिब जीदा शीष है अते मैं अनानपुर साहिब लेके जा रहे हाँ शेग वाहु दीन दे पैरा थलो जमीन खिसक गई अते शेग जी ने क्या एकी पाना वरत गया है पाई जेता जी ने पुछा ये थे रात रुकंदा कोई ठिकाना मिल सकदा है की शेग जी ने क्या ये थे गुरू ते एक बहादूर साहिब जीदा एक सिक किशन पार रेंदा है अते ओ पाई जेता जी नो उस सिक देकार ले गए शेग जी ने क्या पाई किशन पाल ये पाई जेता गुरू ते एक बहादूर साहिब जीदा सिक है अते रात रुकना चांदा है अगों किशन पाल ने किया तानपाघहन गुरुदा सिखाया है अते यो पाई जेता जी नू अंदर ले गए पाई जेता जी ने पाई किशन पाल नू किया कि एक सुच्चा पलंग अते सुची चादर है ते लेयो पाई किशन पाल ने एक सुच्चा पलंग अते सुच्ची चादर देती पाई जेता जी ने पलंग ते चादर विशा के गुरु सहीब जीदा शीश उस ते विराज बान कर देता अते आप नीचे बैठ गए फिर पाई किशन पाल जी ने जेता जीनों कुछ है ये पाणड नों तुसी चातीना लगाया हुयासी अते बहुत समान दे रहें इसी पाई किशन पाल ने किया जे अननदपुर सहीब जा रहे हो ता गुरु सहीब जिनों केना बड़िया उड़ी कां लगिया हुआना एक वार दर्शन दे जाओ एहे सुनके पाई जेता जी ने किया फुर्खो समझ लो के गुरु साहिब जी ने तो आडिया अर्दासान सुन लेए हन पाई किशन पाल ने किया अर्दासान सुन लेए हन किते ने गुरु साहिब एक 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 उबार नूप जिया दे पाई जेता जी ने अवाज लगाई अटे गुरु साहिब जी दे शीश वाले कपड़े दियां परतां को लियां शुरू कितीयां पाई किशन पाल बड़ी हरानी अलवेक रहा सी जदों लहूना पिजी हुई आखरी परत खुली ते गुरु सहीफ जीदा शीष वेग के पाई किशन पाल अते उसते काट वालया दिया चीका निकल गया रुंदिया हयां पाई किशन पाल ने किया हे पाईशा एकिस रूप विच दर्शन दिते ने अते सब ने बड़ा विलाब कीता ते गुरु साहिब जिदे पलंग लागे बैठ गए पाई किशन पाल ने पाई जेता जी नुकिया तुसी कल सफर करना है परशादा शाक के थोड़ा आराम कर लोगो असी सारे पूरी रात गुरु साहिब जिदे शीष दी सेवा करांगे पाई जेता जी ने बे मने थोड़ा जया परशादा स्चक्या अते थोड़ा आराम करन तो बात बारा नुवंबर स्वेरे अमरित विले बाग पज़ड गए अते सारा दिन पाजदेयां पाजदेयां करीब 90 किलो मीटर दी दूरी तै कर दे होयां तरावडी करनाल हर्याना विखे पौँच गए ए दूसरा पड़ाओ सी पाई जेता जी थक गए संग अते कुछ कंटेया ले अराम करना चांदे संग उस कस्पे विच एक किला सी अते किले दे नाल ही एक तलाब सी तलाब ते लोक की कपड़े तो उना अंदे संग पाई जेता जी तलाब दे किनारे चाड़ियां पिछे लोक के बैठ गए इते पाई देवाराम शाइक फोजा दे कपड़े तो औरे आ सी अते कपड़े तो उन्दे तो उन्दे चाड़ियां दे पिछों सच रहट देवा जाई पाई देवाराम ने पुछे आ कौन है उते पाई जेता जी कुछ नहीं बूले अते पाई देवाराम होली होली अग्गे आया ते पुछदा है कौन है उते पाई पाई जीता जी ने उस अवाज विच हलीमी अते प्यार वेखिया ते किया मैं गुर्तेग बहादुर जीता सिख जीता हाँ अगों पाई दीवा राम ने किया जे तुसी गुरु दे सिख हो ते चाड़ियां विच क्यों लुके होए हो मैं वी गुर्तेग बाहदुर जीता सिखां तुसी मेरे कार्चलो सेवादा मौका देओ समरत गुरुदी किरपा दे नाल रस्ते अपने आप पांदे चले जा रहे सन अते गुर्तेग बाहदुर साहिब जीने जिना जिना नू दर्शन दे पचन देते सी उना नू दर्शन दे के रहमता वर्सा रहे सन पाई देवराम ने पाई जेता जी नू पुछया तुसे कित्थों आ रहे हो अते कित्थे जाना है पाई जेता जी ने जवाब दिता मैं दिल्ली तो आ रहे हाँ अते अनांदपूर साहिब जाना है पाई देवाराम जी किन दे हन अननपूर साहिब गुरु तेग बादूर जी दे दर्शन करन जा रहे हो बड़ा समा पहला मैं भी गुरु तेग बादूर साहिब जी दे दर्शन करन अननपूर साहिब गया सी गुरु ते एक बादुर साहिब जी ते मुक्ते बड़ा तेज सी गुरु साहिब जी बड़े कृपालू हन ओधो ही मैं उना दा सिख बन्या सी अते मैं उना नू बेंती कीती सी के मेरे कारिचरन पाओ तो चाटी उना ने क्या सिखा तेरे कार जरूर आवाँगे तुसी अरंगपुर साहिट जा रहे हो ते गुरु साहिट जी अपने बचना देना ते कहना में नू उन्ना दी उडीक है बड़ा समा हो गया है इकवारी दर्शन दे जाओ ये सुनके पाई जेता जी दिया अखां विच हन जू आ गए के गुरु साहिट जी अपने बचना दे के ने पके हन पाई देवाराम जी पुछते हन तुसी क्यों रोंदे हो की गल है पाई जेता जी ने क्या गुर्मुखा स्निहा पे जंदी लोड नहीं है समझ लोग गुरु साहिट जी ने अपना बचन पूरा कर देता है अते गुरु साहिट जी आ रहे हन जो एक सुची चादर ते सुचा पलंग लेयाओ पाई देवाराम ते उस्ती पतनी एक सुची चादर ते पलंग ते नालीक दुशाला जो उना ने गुरु साहिट जी ले बनाया सी छेती नाल लेयाए पाई देवाराम पुछ दे हन गुरु साहिट जी किते हन पाई जेता जी पाई देवाराम ते परवार नो गुरु साहिट जी दा शीष वो खौन दे हन आते केंदे हन जिनना दी तो आनों उडीक सी उन आदा शीश आया है ते चादर दियां परतां खोल दे हन जदो लहुव विच पी जी चादर दी आखरी परत खुल दी है ते गुरु साहिट जी दा शीश वेक के पाई देवाराम ते उस दे कारवाले दहाणा मार के रोंदे हन पाई देवाराम केंदे हन एक किस रूप विच दर्शन दिते हन उन पाई जेता जी अते बाकी सारे गुरु साहिब जी दे पलंग दे लागे बैठके विरलाब करते हन पाई देवाराम केंदे हन चलो कोई गालने इस रूप विच ही सही गुरु साहिब जी ने अपना वच पूरा ते कीता है तो अड़ा भी तनवाद है कि तुसी गुरु साहिब जी दे शीष्टे दर्शन करवाए हैं उन्तों अड़ा के बेंती है कि तुसी परशाज शाक के अराम कर लो ते असी सारे गुरु साहिब जी दे पावन शीष्टी सेवा करांगे ते उन्हा ने शर्दा विचा के एक कप्रे दी चौर बना के चौर दिनाल गुरु साहिब जी दे शीष्टी पूरी रात सेवा कीती अगले दिन तेरन वंबर अमरित वेले पाई जेता जी जदों उत्थों तुरन लगे ते पाई देवाराम ते उसते परवाल वालिया ने बे गुरु साहिब जी दे शीष्टी नो वे राजबान कीता है ते पाई देवाराम ते उन्हा दे परवार दे लोगा तो विदाई लई अधे अमरित वेले उत्थों निकल गए उस इत्यासिक स्थान ते हुन गुर्दवारा शिरी शीष्गन साहिब जी तरावरी हर्याना वि अमबाले दे नजदीक पॉँच के रात रुकंदा ठिकाना लब दे हुए मेहर दुमिया नू मिल दे हन हुने तीसरा पड़ाव सी मेहर दुमिया पाई जेता जी नू महला केत माजरी दे एक सिक शर्दालू राम देव जुलाहे दे कर पेज दे हन उत्थे पॉँच के बादू साहीड जीये एक सिक शर्द रात रादे काल रुकनः जंद कहना पाई राम दे जी पाई जेता जीनू बड़े सतकार出來 हा पै। दस्थे हन कि मेह भी गुर्त इक पहदू जीट सिक खा वह 9धी विच्छ मुच उन्नय इंक वारी मेनू दर्षन देमदे वचन दित स मैं सुनिया है के गुरु साहिब जी दिल्ली गए हन। चलो जांदिवार नए सही आंदिवार दर्शन जरूर देंगे। पाई राम देव जी दिकाल सुनके पाई जेता जी सोचते हन के गुरु साहिब जी कितने कुड़ पालू हन। उना दा शीष भी रहमता वरता आ रहा है। फिर पाई जेता जी ने क्या गुरु साहिब जी ने तो अड़ेते किरपा कर दिती है। उना ले एक सुच्चा आसन ल जदो लहुना पी जी होई आखरी परत खुली तक गुरु साहिब जीदा शीष्वेग के राम देव दिया चीका निकल गईया उसने कहा एक सचे पाशा एक किस रूप विच दर्शन दित्ते हन फिर बानी पड़ दिया होया पूरी रात गुरु साहिब जीदे शीष्टी सेव करांगा अगले दिन 14 नुवंबर अम्रित वेले जदो पाई जेता जी उत्थो निकलन लगे ता पाई राम देव ने कहा कि पाई त्यांदे नाल जाना इतिहास दास्ता है कि पाई राम देव ने उस आसन नो ता उमर प्वित्तर रख्या अते इस्तेबाल विच नहीं लिय दा बलकि तूब बती जला के गुरु साहिब जी दी बानी पढ़के उस आसन दी पूजा कीती उस इत्यासिक स्थान ते हुन गुर्दवारा शिरी शीशकान साहिब जी महला केत माजरी अंबाला रियाना विखे शिशो बिथान पाई जेता जी चंगला विचो पाई दे जा रहे सन ते महरा जगे अर्दास कीती के है सचे पाई शाह जे ए सेवा बक्षी है ते मेरे सिते हाथ राके ए में तो पूरी करवा लैना तोड़दे दोड़दे करीब तर ताली किलोमीटर दा सफर तैका के शाम तक अपने चौते पढ़ाओ नाबा साहिब पंच कुले चंड लगबग सौ सालतों भी उपपर सी ओ गुर्टेग बहादुर साहिब जीदा मुरीद सी अते उना दे दर्शन दी उडीक कर रहा सी ओ सूफी फकीर पाई जीता जीनों कुछता है तुसी कौन हो अते इस हालत विच कितों आ रहे हो पाई जीता जी दास्दे हन के मैं पुर साहिब जा रहे हां हां tatay थौदा आराम करना चांदा हां वो सूफी फकीर फाई जिता जीन्हों अपने कार ला गया अते किया पाई अनंगपुर साहिप जा रहे हो तक गुरू साहिप जी नूं कहना कि उन्हादा एक पगत बड़े समय तो उन्हादी उडीक कर रहा है उन्हादा दर्शन दे जाओ ए सुनके पाई जेता जीरिया अखां हंजो अनाल पार गईया तक उन्हाने गुरू ते एक ब कि हुन इस जालिम हकोबत दियां जड़ा पुटियां गईयां समझो फिर सुच्चे आसन ते गुरू साहिप जी दा पाउन शीष विराज मान करके पाई जेता जी नूं परशादा शिका के अराम करन ले किया अते आप गुरू साहिप जी दे शीष दे पूरी रात सेवा कर दे रहे अगले दिन जदो पाई जेता जी उत्व चलन लगे ता सूफी फकीर जी कहन लगे कि गुरू साहिप जी दे सपुत्तर गोबिंद राय जी नूं कहना कि एक वारी दर्शन जरूर दे जान जाता को दर्शन नहीं देंगे मैं प्रान नहीं त्यागांगा इत्या आस आसदा है कि सन 1688 नूं मुगला दे खिलाफ पगानी दी जंग जित के गुरू गोबिंद सिंग साहिप जी ने दर्शन दिते सन अते गुरू साहिप जी दे तर्शन करंतो बाद ही दर्शन ने प्रान ते आगे सन फकीर दर्गाही शा दे निवास ते मुन गुर्दवारा श शीशकान साहिब जी शिशोबित हन अते फकीद दर्गाही शादी समाद गुर्दवारा साहिब जी दे आसपास है अते एथे शिक्स दालू दर्शन करन अंदे हन हन पंदरा नुवंबर 1675 अमरित वेले पाइजेता जी दर्गाही शाद जीतों इजाज़त लेके चल पए अते पाज़ते पाज़ते करीब 40 किलोमीटर दा सफ़र ते करके कीरत पूर साहिब पहुँच गए अते ए सोच के के गुरू परवार ने शायद गुरू साहिब जीदा ससकार कीरत पूर साहिब भी करना हो वे क्योंकि गुरू हर गोबिन साहिब जी अते गुरू हर राय साहिब जीदा ससकार भी कीरत पूर साहिब भी के ही कीता गया सी इसलिए ओ कीरतपुर सहीश रोग गए, आपे एक उच्चे स्थान ते गुरु साहिद जीदा पावंशीश विराजमान कार दिता अनांदपुर साहिब जा रहे एक सिख दे रही गोबिंद राई जी नो सिनेहा पेजिया के गुरु साहिब जी दा शीश कीरतपुर साहिब पहुँच गया है पाजेता जी ने कीरतपुर विखे जिस थान ते गुरु साहिब जी दा पावज शीश विराज मान कीता सी उस सिस्तान ते हुन गुर्दवारा शिरी विबान गांड साहीब जी कीरतपुर साहीब के खिशो बेथान ओ सिक 15-15 करीब 15 किलो मीटर दा सफर तैय करके अननदपुर साहीब पहुंचिया है अगों गुरु साहिब जी दे माता जी पेपे नानकी जी मिल दे हन अते पुछ दे हन की गाले सिखा इस हालत विशाहु साही कितों पज्जा आ रहा है इतने नू ओ थे गोबिंद राय जी अते माता गुजरी जी विए आ गए अते ओ सिक रोदा होया गोबिंद राय जी दे चर्ना विच डिग पया गोबिंद राय जी ने उसनों उठा के होसला दिता अते उसने गोबिंद राय जी नू दसया कि गुरु साहिब जी दा शीष उन कीरत पुर साहिब पहुंच गया है सब अडोल रहे अते अकाल पुरक साहिप जी ता पाना मांदे हन अते गोबिंद राय जी गुरु साहिप जी ते पावंशीष नो ले आन ले एक सुन्दर पाल की तियार करवांदे हन हुन गोबिंद राय जी पेपे नानकी जी माता गुजरी जी मामा केर पाल चंद अते सिक संगता कीपतन करदे हुए गुरु साहिप जी ता पावंशीष लेन कीरत पुर साहिप जान दे हन जदो कीरत पुर साहिप पहुंचे पाइजेता जी ने गुरू साहिप जी दे पावनशीश नो एक उच्छे स्थान ते बिराज बान कीता होया सी गोबिंदराय जी बेबे नानकी जी माता गुजरी जी अते मामा किरपाल चांड जी नो वेक के गोबिंदराय जी ने पाइजेता जी नो उठाया अते फुरमाया पाइजेता जी कमाल कर देता है पाइजेता जी हुन बेबे नानकी जी नो बेंती कर दे हन दादी जी गुरू साहिप जी दे पावनशीश तो कपड़ा तुसी ही चुको जदो बेबे नान की जी अपने लगते जिगर गुरते एक बहादुर साहिब जी ते मुख तो कपड़ा चुक दे हन वो ना दे दिल विच दरते है मगर अखा विच अथुरू नहीं वो प्यार नाल गुरु साहिब जी ते शीश नू चुक दे हन अते आगते हन वेखो मेरे पुतर दा मुख कितनी अडल का मार रहा है जिस तरह मुस्क्रोंदे होए गये सन उससे तरह ही मुस्क्रोंदे होए आये हन फिर माता गुजरी जी अग्गे आउन अते शीश नू मत्ता टेक दे हन अते केंदे हन साहिब जी तो आड़ी ते निब गई साड़े वी शीश ते हाथ रखो कि साड़े वी निब जाए संगता विराग वी जी पिजियां अखा देनाल गुरु साहिब जी दे शीश ते दर्शन कर रही हन सन गुबिद रहे जी हुन मचते आए अते उना ने पाई जेता जी तो पूरी गल सुनी कि किस तरह पाई जेता जी चाती ना लगा के गुरु साहिब जी दे शीश नू हिफासत अते मशकत देनाल लेके आए हन उना ने फुर्माया पाई जेता जी मैं तो अड़ी सेवा तो बहुत परसान हा फिर उना ने पाई जेता जी दे शीश नू कुट के चाती देनाल लगा लिया हते पाई जेता जी नू वर देता रंगरेटा गुरु का बेटा फिर पुछया पाई जेता जी इक गल दसो कि ज इस समय इस साका वरत रहा सी उथे कुर्णानेगदा कोई सिख नहीं सी पाई जेता जी ने को हाथ जोड़के क्या महराज उथे कोई सिख होवेगा भी ते पेचानिया नहीं जा सकता एस उनके गोबिंद राय जी ने में आंचो शम्शीर कड़ी अते इलान कीता कि हुन मैं एक एहो जया खाल सा तियार कराना जो लखा दी पीड विच वी कला वक्रा पेचानिया जा सकेगा उन सिख दी पेचान वक्री होएगी सिख दी शान वक्री होएगी उन सिख ता मान वक्रा होएगा उन गुर्णानक दा सिख सारया विचो निवेकला होएगा गोबिंद राय जी हुन पाईजेता जी ते बड़े परसान होए अते ओनाने पाईजेता जी नू किया पाईजेता जी कुछ मंग लवो अगो पाईजेता जी ने हाथ जोड के किया महराज चन्ना दी प्रीती अते अमरिस साज दे दर्शन इश्णान बक्षो गोबिंद राय जी ने किरपा कीती अते पाईजेता जी ते समान वीच हरमंदर साही अमरिस सार विखे रंग्रेटा बुंगा वी बनवाया सी हुन गोबिंद राय जी ने गुरु साहिब जी दे पावशीष नू पाल की विच्वे राजवान कीता अते संगता देनाल कीतन कर दे होए अननदपुर सही वाल चल पए अनन्पुर सही पॉंच के चंदन्द या लकड़ा दे नाल गुरु सही जी दे पावंशीष ता सस्कार कीता गया सस्कार दे समय एक होर खूब सूरत काल हुई गोपिंद राय जी ने पाईजेता जी नू किया पाईजेता जी तुसी गुरु के बेटे हो अते गुरु सही जी दे शीष ता सस्कार भी तुसी करो तन हन शिरी गुरु गोपिंद सही जी अपने सिखानू मान पकश रह हन जे गुरु दा बेटा हों दा वर दिता है ते पूरी तरह उनन गुरु दा बेटा भी बनाया है इतियाजदाजदा है कि गुरु साहिब जी दे पावण शीष्टा सस्कार करन्दा मान पाई जेता जी नो प्रापत होया है अनानपूर साहिब विखे जिते गुरु साहिब जी दे पावण शीष्टा सस्कार कीता गया सी उस इत्यासिक स्थान ते हुन गुर्दवारा शिरी शीशकन साहिब जी शिशो बिथान। इत्यासिक सेवा, बहादुरी, दिलेरी, कुर्बानी, जंगी का लादियां खुबियां अते उना दे जीवन दे अनेक पहलु आपारे असी अगले एपिसोड विज जानांगे। गुरु प्यारे ओ, इस वीडियो बारे अपने कमेंट जरूर पेजना, अते अगले वीडियो दे नोटिफिकेशन लेई, चैनल दे लिंक नो सब्सक्राइब करना। महा पुर्खादिया कुर्बानिया, शिहिदिया दे समान, अते सिखी दे परचार ले, चैनल दे लिंक नो वद तो वद शेयर करने के रिपालता करनी, इनिया सेवामा परवान करनीया, सेवामा कर दे हूँ या पुला चुका लेखिमा, वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे पुरु जी की फति